साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पे। साथियों यूपी ट्रिपल एस सी ने अभी अभी एक नई notice जारी की है और वो है रिवाइज्ड आंसर की की और बहुत सारे लोगों का इंतजार था वो था वो समाप्त हो गया है। और ये जो notice है वो कनिष्क सहायक की है। अभी आपको मैं दिखा दूंगा, जिन्होंने भी जूनियर असिस्टेंट की परीक्षा दी थी बारह सौ बासठ पोस्टों के लिए, उसकी जो आंसर की है वो आ गई है रिवाइज्ड वाली। ठीक है, इसमें क्या चेंज हुआ है अभी मैं आपको बताऊँगा। अभी इसमें अभी तक मैंने देखने को मिला है एक प्रश्न पे चेंज हो गया है, एक प्रश्न पे फुल मार्क्स मिला है और एक प्रश्न पे चेंज हो गया है। ठीक है, और इसी क्रम में आपको मालूम है कि मुख्य सेविका की भी रिवाइज आंसर की आनी है, तो ये अब लग रहा है कि दीपावली से पहले आपकी रिवाइज आंसर की एक दो दिन में आ जाएगी। ठीक है, एक दो दिन में आपकी रिवाइज आंसर की आने वाली है उसकी भी। ठीक है, कल आ जाए परसों आ जाए आ जाएगी आपकी। ठीक है, तो अब दिखाता हूँ आपको ये आंसर की के बारे में। देखो साथियों, ये आपको दिख रहा होगा आयोग के विज्ञापन संख्या आठ ऑब्लिक दो हज़ार बाईस कनिष्क सहायक। अब नीचे आपको सारी चीज़ें आपको दिख जाएंगी, इसमें सारा का सारा वो दिख जाएगा। और रिवाइज आंसर की का आज की डेट पड़ी हुई है कि आज ये रिवाइज आंसर की आई हुई है। अब देखो नीचे जाओगे आप, देखते चले जाओ। एक प्रश्न अभी आपको भी दिखा देता हूँ जो चेंज हुआ है इसमें। देखो नीचे दी गई तालिका में अशुद्ध मेल का कौन सा है, तो इस पर आपको एक अच्छी बात यह है कि इसमें पूर्ण अंक मिला है। ठीक है, एक प्रश्न तो ये है, इस पर पूर्ण अंक आपको दिया गया है। और एक प्रश्न और है जिस पे प्रश्न में बदलाव किया गया है, तो एक ही प्रश्न है जिस पे बदलाव देखने को मिला है। ठीक है, नीचे आता हूँ, अभी देखते हैं, स्क्रॉल करते जाते हैं इसको नीचे की ओर। तो एक प्रश्न और है जिसमें बदलाव किया गया है। आपने अगर पेपर दिया है तो आपके लिए एक अच्छी खबर है कि आपकी जो रिवाइज आंसर की है वो आ चुकी है। और बहुत दिनों से वेट कर रहे थे कि रिवाइज आंसर की कब आएगी कब आएगी, तो फाइनली अब रिवाइज आंसर की आपकी आयोग के द्वारा जारी कर दी गई है इसकी जूनियर असिस्टेंट बारह सौ बासठ पोस्टों के लिए। और जो नई भर्ती है पचपन सौ बारह पदों पर, देखो ये वाला जो प्रश्न है उस पर भी आपका दलदल हिरण, इसका ये आंसर चेंज किया गया है। ठीक है, ये वो पूर्ण अंक नहीं है, इस पर अंक आंसर चेंज किया गया है। तो ये है तुम्हारा। और मैं आपको बता दूं पचपन सौ जो बारह पोस्ट हैं उसका जो अब पेपर होगा, मतलब इसकी अगर शॉर्ट लिस्टिंग की बात करें दिसंबर में होगी और इसका पेपर होगा आपका जनवरी या फरवरी में। फरवरी में मान के चलो, जनवरी में नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो आज इसकी रिवाइज आंसर की आ गई। और आपके अगर नंबर सही हैं, ठीक ठाक बन रहे हैं सत्तावन अट्ठावन के समथिंग में, तो आप तैयारी करिए मतलब उसकी टाइपिंग की, और टाइपिंग में आपका हो ही जाएगा, ध्यान रखना। टाइपिंग में अभी समय मिलेगा आपको अच्छा खासा। और तीस वर्ड की आपको मालूम है इंग्लिश की टाइपिंग चाहिए और पच्चीस वर्ड की हिंदी की टाइपिंग चाहिए। इस प्रकार से टाइपिंग होती है, दो प्रकार की टाइपिंग होगी। ठीक है साथियों, तो ये है notice, अभी मैंने बता दिया। मुख्य सेविका की अभी एक दो दिन में आपका notice मिल जाएगा रिवाइज आंसर की का। तो ये रही वीडियो। वीडियो अच्छी लगती है लाइक शेयर कर दिया करो, चैनल सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन दबा दो, जिससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगी। ठीक है साथियों, बहुत बहुत धन्यवाद।